अस्सलाम वालेकुम डियर लर्नर्स एंड एंटरप्रेन्योर्स। हम बात कर रहे हैं Blue Ocean Strategy की, एक और स्ट्रेटेजिक ऑप्शन जो आपके पास मौजूद है जिसमें we can create an uncontested market while making the competition irrelevant. और मेन आर्ग्यूमेंट तो हम इसके बारे में बात कर चुके हैं। अब हम बात करते हैं कि Blue Ocean Strategy में और स्ट्रेटजी को किस तरह से अनफोल्ड किया है ऑथर्स ने। अगेन हम लोगों ने जो लास्ट वीडियो थी वो ख़त्म की थी वैल्यू इनोवेशन के ऊपर, और वैल्यू इनोवेशन क्या थी, if you look at your screen तो हमने ये कहा था कि इसका जो कॉर्नर स्टोन है Blue Ocean Strategy का वो यही है कि आपने वैल्यू इनोवेशन लेकर आनी है। और वैल्यू इनोवेशन क्या है कि ज़रूरी नहीं है कि अगर आप वैल्यू फोकस्ड हैं तो आप कॉस्ट इनोवेशन नहीं लेकर आ सकते हैं, या आप कॉस्ट के ऊपर ज़्यादा फोकस कर रहे हैं तो आप वैल्यू ऑफर नहीं कर सकते। हमने कन्वेंशनल बिलीव जो है उसको चैलेंज किया है, जो ये कन्वेंशनल बिलीव जो रेड ओशन स्ट्रैटेजी से था, हाँ, और हम आ रहे हैं कि हम डिफ्रेंसिएशन और लो कॉस्ट एक साथ साइमल्टेनियसली अचीव कर सकते हैं Blue Ocean Strategy, यानी वैल्यू इनोवेशन की बात हो रही है। Blue Ocean Strategy की तरफ, यानी इन अदर वर्ड्स ऑथर्स ने ये कहा है कि ज़रूरत क्या है, ये इसकी नीड क्यों पड़ी हमें कि हम Blue Ocean Strategy के बारे में बात करें। There are certain reasons जो उन्होंने मेंशन की। मिसाल के तौर पे उन्होंने ये बताया कि चूँकि मार्केट बहुत एक्सपेंड हो गई है, ग्लोबल मार्केट्स हो गई हैं, इसीलिए डिमांड जो है उसके मुकाबले में सप्लाई एक्सीड कर गई है। अब आपके पास एज अ ग्लोबल सिटीज़न ज़्यादा ऑप्शंस मौजूद हैं, सप्लाई एक्सीड्स द डिमांड। मिसाल के तौर पर इससे पहले अगर आप सोचें कि अगर आपने कोई भी एक प्रोडक्ट बाय करनी है तो आप वो प्रोडक्ट मार्केट में पैदल जाके, ख़ुद जाके या गाड़ी पे जाके किसी एक दो तीन शॉप्स में से देख के उसके बाद किसी एक जगह से आप वो प्रोडक्ट बाय कर लेते थे। अब आप देखिए, आप कोई भी प्रोडक्ट, मिसाल के तौर पर if I want to buy a camera, तो उस कैमरा और कैमरा मॉडल को परचेज़ करने से पहले पहले तो मेरे पास सारे के सारे ऑनलाइन रिव्यूज़ मौजूद हैं, फिर उसके बाद मैं प्राइस को कंपेयर कर सकती हूँ, फिर उसके बाद मैं देख सकती हूँ कि पाकिस्तान में इस कैमरे की प्राइस क्या है, और अगर मुझे ये लग रहा है कि पाकिस्तान में ये कैमरा अच्छी प्राइस पर अवेलेबल नहीं है या बहुत लेटेस्ट मॉडल भी पाकिस्तान में नहीं आया, तो मैं किसी दूसरी वेबसाइट पे जाके, किसी दूसरे मुल्क से जाके इसका ऑर्डर भी प्लेस कर सकती हूँ, ठीक है। और उस एक वेबसाइट से जो मैंने ऑर्डर परचेज़ किया है वो दस नहीं तो पंद्रह, पंद्रह नहीं तो बीस दिनों के बाद, या शायद बाज़ औक़ात इससे भी अर्ली वो प्रोडक्ट आपको रिसीव हो जाती है जो आपने किसी दूसरे मुल्क से ख़रीदी हुई है। So now you have more options as a customer. और आपका जो बिजनेसमैन है जो यहाँ मार्केट में ऑपरेट कर रहा है, चाहे वो कितनी ही छोटी मार्केट में क्यों नहीं ऑपरेट कर रहा, उसको अब fill for because of this technology you know upgradation उसको ये कंपटीशन फेस करना पड़ रहा है। So now the supply is more as compare to the demand. फिर उन्होंने ग्लोबलाइजेशन का फैक्टर अभी जो जैसे मैंने एग्जांपल दी, ग्लोबलाइजेशन हो गई है। उसके बाद अब एक्चुअली में प्राइस वॉर बहुत इंक्रीज़ हो गई है, स्पेशली ख़ास तौर पर अब जबकि मुख्तलिफ मुल्क जो हैं जिनमें लीडिंग जो है that is China. China में अब पहले पेयर ए, पेयर बी या grade A, grade B, grade C, अब मल्टीपल ग्रेड्स आ गए हैं। आप एक ही चीज़ बहुत एक्सपेंसिव प्राइस से लेकर बहुत लोएस्ट प्राइस तक सेम चीज़ वो ले सकते हैं। और उसके अंदर एक्चुअली में चाइना ने कॉस्ट इनोवेशन बहुत ज़्यादा की है। So you have products but you can buy such products at very low cost. So वो तमाम के तमाम मार्केट्स जो कॉस्ट कॉन्शियस मार्केट्स हैं, वो कस्टमर्स जो कॉस्ट कॉन्शियस हैं, जिसकी पर कैपिटा इनकम ज़्यादा नहीं है, चाइना ने उन मार्केट्स को बहुत तेज़ी से कैप्चर किया, ओनली because कि वो जिस प्राइस पर प्रोडक्ट ऑफर कर रहे थे बाकी उस प्राइस पर ऑफर नहीं कर सकते थे। सो कॉस्ट इनोवेशन की वजह से प्राइस वॉर बढ़ी और ये सारा कंपटीशन फेस करना पड़ा। बहुत सी इंडस्ट्रीज़ जो हैं वो बंद भी हुई हैं because they were unable to beat the price competition. इसी वजह से प्रॉफिट्स भी श्रिंक हुए। अच्छा, और सबसे आखिरी बात जो इन्होंने अपना आर्ग्यूमेंट बिल्ड किया and that was very strong, brands are becoming similar. There was a time कि जो ब्रांड्स थे, ब्रांड के अंदर कस्टमाइजेशन थी, ख़ास तौर पर अब अगर आप पाकिस्तान में हैं और पाकिस्तान में आप जिसे कहते हैं क्लोथिंग ट्रेंड को ऑब्जर्व करते हैं, तो पहले फिर भी बहुत कस्टमाइजेशन थी। अब जितने ब्रांड्स हैं अगर आप उनकी दुकान में जाते हैं तो वहाँ पर भी ब्रांड्स बहुत हैं, लेकिन कस्टमाइजेशन और उनका जो यूनिक एक सेलिंग प्रपोजिशन है वो कम होना शुरू हो गया है। वो भी बहुत ज़्यादा क्वांटिटी और कॉस्ट कॉन्शियस हो गए हैं। So brands are becoming similar. किस बेसिस के ऊपर आप अपनी प्रोडक्ट जो है वो ऑफर कर पाएंगे, किन बेसिस के ऊपर अपना एक सस्टेनेबल बिजनेस ले पाएंगे। अच्छा, सिर्फ ये वजह नहीं हो सकती, अगर आप मार्केट को ऑब्जर्व करें तो और भी मल्टीपल रीजंस आपको नज़र आएंगी जिसकी वजह से आपको ये नज़र आएगा कि जब ख़ास तौर पे ब्लू ओशन को ख़ास तौर पे दो स्टेजेस पे बहुत क्रिटिकल नज़र से आपको देखना चाहिए। नंबर वन, या तो आप जब नया बिजनेस आइडिया कंसीव कर रहे हैं तो आपको ये ज़रूर जहन में रखना चाहिए कि आप किस मार्केट में जा रहे हैं, आप red ocean strategy, red market की तरफ जा रहे हैं या फिर नंबर टू आप किसी अनकंटेस्टेड मार्केट में जा रहे हैं। Advice is go to uncontested market जहाँ कंपटीशन कम है। नंबर टू, या आप डाइवर्सिफिकेशन यानी ग्रोथ स्टेज पर हैं। अगर आप ग्रो करना चाहते हैं या डाइवर्सिफाई करना चाहते हैं, किसी नई इंडस्ट्री में जाना चाहते हैं, तो भी देखिए मार्केट को इस नज़र से कि वो Blue Ocean Strategy के तहत आप उस मार्केट को देख रहे हैं या आप एक अनकंटेस्टेड मार्केट में जा रहे हैं। Blue Ocean Strategy के तीन कोर प्रिंसिपल्स हैं। इन दो तीन कोर प्रिंसिपल्स के बारे में हम बात करते हैं, अगली वीडियो में इनको अनफोल्ड करेंगे। पहला कोर प्रिंसिपल क्या है? रिकंस्ट्रक्ट मार्केट बाउंड्रीज, यानी आप अपनी मार्केट बाउंड्रीज जो आपने सोची हुई हैं, आप उन मार्केट बाउंड्रीज को एक्सपैंड करें, मार्केट को एक नई नज़र से देखें, नई मार्केट जो है वो कंस्ट्रक्ट करें। Number two, reach beyond the existing demand. जो आपने सोचा है कि आपकी जो डिमांड है that is limited, यही आपकी कस्टमर बेस है, यही उनकी डिमांड है, इसी को अचीव करना है, उससे बाहर भी देखें। और थर्ड इंपॉर्टेंट कोर प्रिंसिपल जो है that is Get the strategic sequence right, यानी वैल्यू, इनोवेशन, कॉस्ट और डिफरेंशिएशन साइमल्टेनियसली। ये तीन कोर प्रिंसिपल्स हैं। इन तीन कोर प्रिंसिपल्स को अपनी अगले वीडियो में हम फर्दर एक्सप्लोर करते हैं।